हमारे साथ वीजेभी प्रदेश अद्यक्ष वीडी शर्मा लाइब जोड़ चुके हैं बहुत स्वागत है वीडी शर्मा जी आपका आइंडी 24 पर और लगातार जिस तरह से एक प्रवास करने की जब हम पुराने काल में देखते हैं तो कल्पना होती थी व्यक्ति प्रवास क से आपने सभ्यान की शरुवात की और आज आप पन्ना में हैं विजेजी ये भारती जनता पार्टी है जो दूसरे तलों से अलग ही इसलिए है कि हम हमेशा जनता के बीच प्रवास के माद्यम से अपने संगठन के काम के बल पर जोंग हम कहते हैं हम कार्यकरता अधार इतल ह है तो मानी प्रधान मंतरी मोदी जी के देतरतों में आज देश के अंदर भारती जनता पार्टी इस प्रकार से मजबूत हो रही है मानी अमिस्सा जी ने मानी नड्या जी ने जो इस प्रकार से पूरे देश के भारती जनता पार्टी को खड़ा किया है आज में पन्ना जले हैं जी और आदिवासी गाओं है पूरा हमारा सारे जंजाती बंदू है और इन में इतना है भारती जंता पार्टी के लिए मन्नी प्रधान मंत्री जी के पर इतना बिश्वास है कि सभी लोग के साथ यहां पर अभी बैटे हुए हैं इस लिए इस दिसा में मैं केवल एक ही इस दिसा में केवल एक ही बात कहूंगा कि जो हमारी पूस सम्थी के सक्षम करने का हमारा जो अभ्यान है इसमें भारती जंता पार्टी के हमारे सभी कारकृता बड़ी ताकत के साथ मेदान में लगे हैं और इंटीर जित्रों के अंदर भी भी भारती जनता पार्टी के सबी कारका अज काम पर रहे हैं तो मैं भी आज उनके प्रकार का अभीनफ प्रियोंक भारती जन्ताप्रटी का है और भारती जन्ताप्रण पुत्रों के desserts लोगों को केवल क्यान देने वालां फाम नहीं से प्रक्ट जमीर पर वेरिफीकेशन और बूत का डिजिटाइजिसन और बाइस प्रकार के काम भारती जंता अटप्र कर रही है और और ये कार्यकरता का भाहुमानी मुक्तमंत्री जी भी आस बूत पर हैं सारा नेत्रत भारती जन्तापार्टी के 65,000 बूतों पर लगबक 10 घंटे एक दिन काम करते हुए 100 घंटे का समय देखा ठाकरे जी की जनवस्ताथी वर्स पर संगटन परवु में हम अपने संगटन के कारिका विस्तार और का सुधरी करण का अभ्यान हम इस दिसा में आगे बढ़ रहे हैं और मुझे लगता इसमें ए दिहत विश्वास रखते हैं आपका जिस तरह से अब्जर्वेशन हो चीजों को समझने का आप कहते हैं कि मैं जब तक ग्राउंड में नहीं जाता हूं तब तक चीजे मुझे क्लियर नहीं होती यानि काग्जों में अच्छा लिखा पढ़ना सबको पसंद आता है लेकिन अब आप लगातार ग्राउंड में जा रहा हैं मुख्यमंत्री जितनी योजनाय चला रहे हैं प्रदेश में वो योजनाय और प्रदान मंत्री जी की जो योजनाय चल रही है उसको लेकर क्या फीडबेक मिल रहा है आपको ग्रामीडों का यह प्रदान मंत्री जी ने हम लोगों को भी संसत के दोरान जब मध्यप्रदेश के सांसतों के साथ बैठे थे उन्होंने पूछा कि आजादी के 75 वर्षोबाद भी गरीब आदमी के घर में बच्चा पैदा होता है और बच्चा कुपोसित होता यह कैसे हो सकता देश के अ पांसत हमारे जनपरदनी क्या भूमिका नेवारे उन बच्चे को को सितना हो आंगन बाडी के अंदर हम कैसे मदद करें साथ मैं प्रदान मंत्री जी आइस्पान भारत का कार्ड मैं अभी बूत के अंदर पूछा भी 200 चोतर मैं सब्य हमारे जन्जाती बंदू है मैंने पर ऐस्मान काड उप्योग हो रहा है दो उसमें कोंबेर जैटी के और प्रदान मंत्री की योजनाओं को मुक्षमें की योजनाओं का क्रियानमन उनकी मानिटरिंग अगर कोई धिक्कत आ रही तो उनका समाधान यह भी भारती जंता पार्टी के कारकरताओं का काम है जी और इस प्रकार के अव्यानों को जमीन पर तारने में हमारे बूत के कारकरताओं की सबसे महत्पूर भूमिका है जो गरीबों के जीवन बदलने का काम गरीब कर लेन की होजना कर रही है उनकार भी जर्चा है इस प्रवास के दोरान इस भूत विस्तार की होजना में भूत को ससक्त बनाने के अवियान में हम लोग इस काम में भी लगए हैं बिलकुल और निश्चित तोर पर कही न कही यही बात है जो बीजेपी को अलग करती है मैं जरूर इस बात को जानना चाहूंगा हमारे दर्शक भी बहुत उत्साइथ होंगे इस बात को समझने के लिए कि वो कौन सा प्रतिफल रहता है कि आप लोग लगातार वीडी शर्म जी की बात कर लीजिए बीजेपी के मध्यप्रदेश की जम्मेदारी है हमके पास शिवरासिंग चोहान जी सरकार संभाल रहे हैं प्रदान मंतिर नरेंद्र मोधी देश संभाल रहे हैं लेकिन जब आप लोग बूत पर जाते हैं एक कारेकरता नजार आता है जो पन्ने पल कोड़ना समझना और उस सब के बावजूद भी आप लोग जब सहत चर्चा करते हैं ग्रामीडों से तो यह थोड़ा जरूर जानना चाहूंगा क्योंकि कई बार होता है कि नेताओं के पास इतना जिम्मेदारी आ जाती है तो उस भाव से थोड़ा दूर कहीं नेता दिखत है ऐसे स्रद्ध को सब ठाकरे जिनने अपने पूरे जीवन लगा करके भारती जंता पार्टी को और कठिन परसिति में खड़ा किया कुल गमा में मैं आज आया हूं हो सकता है कि पन्ना के कई स्तानों पर ठाकरे जी उस समय गयों जब कुछ निता साइकिल से पैदल चलकर कर पर कि जिन्हों ने पूरा जीवन लगा बाजपा को खड़ा किया आई दुनिया का सबसे बड़ा दल है हम गरीब हो के कल्यान का काम कर रहे हैं हमको इतना मान सम्मान है तो उन लोगों के कारण से तो हमको स्रद्धा वहां से मिलती है हमको कहीं कहीं दिशा वहां से मिलती है और मानी प्रधान मंत्री जिस प्रकार से काम कर रहेंगे दिवाली मनाने के लिए प्रधान मंत्री गर्मेनी जाते हैं वो माइनस 18 डिग्री टेमपरिटर पर जो सेनिक लेल अधदा के अंदर देश की सीमा पर सुरक्षा करता है अपनी जान गमा देता है एक सेकेंड के अंदर देश के लिए उनसे मिलने के लिए दिवाली मना ने प्रदान मंत्री जाते हैं मानी मुक्ष मंत्री 24 गंटे गरीबों के लिए कैसे तक पर तयार रहते हैं तो भारता भाजय पाके कारे करता हों को उन सब से हमको सरद्धा भी म दिया सकते लोगों ने जीवन लगा दिया तो आज इस दिसा में भाजपा के कारकरताओं से संकल्प के साथ जो मानिया मिस्सा जी ने का था कि मध्यप्रदेश भारती जनता पाटी इस पार कारकरता समय लगा करके अपने संगंटर को मजबूती देंगे तो आज मैं कुल ग लेकर के भारती जनता पार्टी बढ़ रही है और सामाजी विरस्टी से लोगों को कैसे हम वो लोगों के लिए खड़े हों मैं एक चीज़ आपको बताना चाहता हूं जी अंतिम छोर का भूत है पन्ना दिले का और टोटल ट्राइवल भूत है यहां मास्क लगा करके सभी म जनता पार्टी के भूत के कारकरता भी इस देश के लिए भारती जनता पार्टी को आगे बढ़ाने का काम कर रहा है बिलकुल बिलकुल और चिस तरह से आपने बताया बहराल यह महत्वपुन बात है आदरनी शर्माजी क्योंकि जाहिर सी बात है ग्रामिर जनता जब कोई रायजधानी भोपाल से उनके बीच में जाता है और जाहिर सी बात है आप गए होंगे ना कि बल कारकरताओं को बूस्ट अप करने की भी एक कोशिश होती है और जाहिर सी बात है प्रदेश अध्याक्ष को देखकर उनसे मिलकर कारकरताओं में भी एक συannya की भावना होती है लेकिन आम जनता में और क्या चीज़े आप देख पा रहे हैं? इस तरह से आपने बताया कि तमाम सरकार की योजनाओं को लेकर भी अच्छा प्रतिसाद अभी तक आपको मिल रहा है। आम जनता और क्या उम्मीदे आप से कर रही है? ब्रियजी एक बड़ा महत्पुन पहलु हुए है। हम जब लोगों के बीच जाते हैं गाउं जाते हैं तो कल्चर और संसक्रती देखने को तो यहां मिलती है। इस बात को देखकर के बहुत आत्मी आनंद भी होता है और भाबुक भी होते हैं। किस प्रकार से भारती संस्क्रती को हमारे गाउं के अंदर हमारे सामाने से सामाने लोग किस प्रकार से आज भी पालन करते हैं। यह हम लोगों को प्रेना भी देता है और मुझे लगता है कि जो बास्तमिक देश है वो तो गाओं के अंदर ही है तो यह भी देखनों को मिलता है तो अपने काओं के दर्शन इस दिसा में भी हम लोग लगाता है इस प्रयास को कर रहे हैं तो इसलिए मुझे लगता है कि अगलत परकार की चीज़ होती है और जनता को लगता है कि मानी प्रदहांनमंत्री जी और में अमा दुमत्री मंफन गाले का अभियान है उस में और उनको जिजोंगी जरुदाए उनकी मिचर्चा यहां पर होती है कि पानी को लेकर पानी की जरुवत है यहां पर खेल के मैदान की जरुवत है आज मुझे नौजवान मिले कि हमको खेलने के लिए एक मैदान अगर मिल जा तो बहुत अच्छा है ऐसी कई चीजा भी देखने को मिलती है कि हमारे लोगों को उन्हीं योजनाव से लावाने में नहीं हो रहें नहीं हो रहें तो उनको कैसे करना तो इसकी भी चर्चा ब्यापकतर पर हो रही है जंता इसमें मुझे लगता है कि बड़ा आनन सब लोगों को महसूस हो रहा है तो तमाम जंता के प्रतिसाद और ये सारी चीजे देखकर क्या लगता है वीडी शर्मा जी को कि वो जो लगातार आप लोग जसे तरह से ग्राउंड वर्क कर रहे हैं उसी का प्रतिसाथ 2023 और 2024 में भी देखने को मिलेगा देखिे मैं ऐसा महलता हूं प्रजय ची तो कोरुना के संकट में लोगों के लिए जीजान लगा कर कि भाजपा के कि गरीब कल्यान में गरीबों का जीवर बदलने का काम जी उसके सर परच्छा तो प्रधानमंद्री आवास के माध्यम से उसको मिले आइस्पान भारत कार्ड में पांच लाग रुपे तका फ्री का इलाज देना ये कोई सामाजे घटना नहीं है जी ये सब देश के प्रधान जनता पाटी लगी और समाज के लोग मानि प्रधानमंत्री जी में उनका विश्वास है उनको लगता है कि देश का ऐसा नित्र जो 24 गंटे 365 जिन काम तो करता ही है कभी छुट्टी नहीं लेता देश के लिए खड़ा रहता है तो ऐसे विक्तित को ताकत देना जिसके करण स आयश्मान योजना का जिक्र किया और ये वही योजना है जिसकी तारीफ बिल गेट्स भी कर चुके हैं दुनिया भर में इसकी चर्चा हुई थी क्योंकि बाहर मुलक के लोगों के लिए बड़ी ये कहना था कि भारत देश में क्या ऐसी योजना लागू हो सकती है जिसमें बकाइदा जिस तरह से आपने बताया तमाम फीडबेक मिल रहे हैं दूसरी और विडी शर्मा जी कॉंग्रेस भी एक अभियान चलाने जा रही है वो घर घर चलो अभियान के तहट घर घर पहुँचना चा रही है तो एक तरफ आपका अभियान है दस दिनों तक ही अभिया चलेगा तमाम आपका शीर्ष नेत्यत्व तमाम कार्यकरता इस अभियान में जुटे हुए हैं लेकिन कॉंग्रेस कभी एक अभियान है वो भी 28 दिन तक अभियान चलाने जा रहे हैं घर घर चलो नाम दिया है उसे प्रिजय जी बैसे मैं किसी दल की आलोचना भी करना चाता अच्छी बात है वो अभियान चलाएं मेहदान में उतरें उतरें तो सही हम तो कह दें बेपक्षी मजबूत हो पर हो तो सही जब लोग तंत्र में तो हम यह चाते हैं लेकिन यह आप रासांगी को गई यह कॉंग करता है अपनी लाइन आगे बढ़ाते हैं हम दूसरे की लाइन कमजोर नहीं करते हैं इसलिए वो बड़े अच्छी बात है लेकिन हम लोगों के लिए गरीबों के लिए समाज में हर छित्र में अपने बूत को मजबूत करने के अव्यान में जुटे हैं कॉंग्रेस को क्या लगता है मैं तो कहता हूँ वो और अव्यान एक नी और दो अव्यान ले और अच्छी बात हैं लेकिन भारती जनता पार्टी के मानी प्रधान मंत्री जी से लेकर मानी मुक्त मंत्री मानी राश्टेत दिग जी से लेकर का मिस्ता जैसे लोग इस देश में भारती जनता पा रहे हैं जनता का बहतर पतिसाथ आपको मिले बहुत बहुत धन्यवाद वीडी शर्मा जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और आइंडी 24 के दर्शकों तक अपनी बात पहुचाने के लिए तो बीजेपी प्रतेश अध्यक्ष वीडी शर्मा जो की ग्राउन में मौझूद हैं लगातार कारेकरताओं से मिलना हो रहा है इस बात को लेकर भी तमाब चानकारी दे रहते हैं